नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रमेश जोशी आज आप लोगों के बीच में लाया हूँ कि जीवामृत बनाने की विधि के बारे में बताऊँगा। जीवामृत की क्यों आवश्यकता है? किसान भाइयों, आज हमें जीवामृत खेती करने की बहुत आवश्यकता है, क्योंकि हरित क्रांति के बाद से ही भारत की खेती में किसी प्रकार के जिस प्रकार से रासायनिक उर्वरकों को आँख बंदी करके भारी मात्रा में प्रयोग किया जा रहा है, उससे हमारी भूमि की संरचना बिल्कुल ख़राब हो गई है। और आज बहुत तेज़ी से खेती योग्य जो भूमि है, बंजर भूमि में तब्दील हो रही है। उसकी उर्वरकता को बनाए रखने के लिए आज हम बात करेंगे कि किस तरीके से हम अब जो सालों, पूरे साल में लाखों करोड़ों रुपए का जो रासायनिक उर्वरक खरीदते हैं, उसको बचा सकते हैं और अपनी फ़सल की पैदावार को अपने प्रतिकूल ले सकते हैं। जीवामृत है क्या? किसान भाइयों, जीवामृत एक अत्यधिक प्रभावशाली जैविक खाद है, जिसे गोबर के साथ साथ पानी के पदार्थ मिलाकर तैयार किया जाता है। इसकी विधि और विकास में, जिससे कि यह पौध की विधि और विकास में सहायक होता है। इसमें रोगाणुओं की को रोकने की क्षमता ज़्यादा होती है। यह दो तरीके का होता है, तरल जीवामृत, एक होता है घन जीवामृत। इसमें नंबर एक, देसी गाय का दस किलो गोबर, चाहे देसी गाय, भैंस कोई भी हो, दस लीटर गोमूत्र और पुराना सड़ा हुआ एक किलो गुड़, नया नया भी ले सकते हैं अगर पुराना ना हो। अगर गुड़ ना मिले तो चार लीटर गन्ने का रस भी उसके साथ आप यूज़ कर सकते हैं। किसी प्रकार की दाल का आटा, गेहूँ, दाल, उड़द, चना आदि का। बरगद या पे, या पीपल के पेड़ के नीचे मिट्टी, एक के जी मिट्टी जो कि सजीव मिट्टी हो। अगर पीपल या बरगद के पेड़ के नीचे ना मिले तो कहीं किसी भी खेत से जहाँ पर कीटनाशक दवाई ना डली हो वहाँ की मिट्टी ले आएँ और 200 लीटर पानी और एक बड़ा पात्र या ड्रम, उन सब में इसका एक घोल बना लें और इसे बहुत अच्छी तरीके से उसमें मिश्रण करें ताकि उसकी कोई गांठें ना बन रहे, बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में वो आ जाना चाहिए। इससे हमारे जो इसको, इससे जो हमको लाभ होगा, इसकी इससे जो लाभ होगा हमको कि एक तो सबसे बड़ा जो लाभ होगा ये पौधों की अधिक ठंड और अधिक गर्मी से लड़ने की शक्ति प्रदान करेगा। दूसरा, फसलों पर उनके उपयोग में, फूलों में, फल में वृद्धि करेगा। जीवामृत सभी प्रकार के फसलों के लिए लाभकारी है। इसमें कोई भी नुकसान देने वाला तत्व या जीवाणु नहीं होता। जीवाणु के प्रयोग से उगे फल, साग, सब्जी, अनाज देखने में सुंदर, खाने में अधिक स्वादिष्ट होते हैं। पौधों में बीमारियों के प्रति लड़ने की शक्ति बढ़ जाती है इससे, और मिट्टी से तत्वों को लेने व उपयोग करने की क्षमता इसकी बढ़ जाती है। बीज की अंकुरित क्षमता में वृद्धि होती है। इससे फसलों और फलों में एकाग्रता आती है तथा पैदावार में वृद्धि होती है। जीवामृत लगातार उपयोग भूमि पर क्या असर डालता है? इसका बहुत ज़्यादा असर डालता है, क्योंकि अगर आप लगातार इसका प्रयोग करते हैं अपनी भूमि पर तो आपकी भूमि में जो बैक्टीरिया है वो ख़त्म हो जाता है और इसमें पोषक तत्व बहुत ज़्यादा मात्रा में होते हैं। भूमि की उर्वरक शक्ति में वृद्धि होती है। भूमि में भौतिक, रासायनिक और जैविक गुणों में इसके उपयोग से इसका सुधार होता है।
रासायनिक खादों को कम करके जैविक खादों को बढ़ावा हमें देना चाहिए, जिससे कि एक ग्राम जीवामृत में लगभग 500 करोड़ जीवाणु डालते हैं। वह सब पकने वाले जीवाणु होते हैं। भूमि को अन्नपूर्णा है, लेकिन वह पका हुआ नहीं, बल्कि पकाने वाले में से कम इसमें इस प्रकार के अन्य द्रव नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, लोहा, गंधक आदि को पकड़कर पौधों की जड़ों में उपलब्ध करा देते हैं। मतलब यह जो विधि है, इसके द्वारा अगर आप इसको करते हैं तो आपको विशेष फ़ायदा होता है। ठीक इसी प्रकार जो दूसरा है घन जीवामृत, उसको बनाने के लिए आपको 100 किलोग्राम देसी गाय का गोबर चाहिए, पाँच लीटर देसी गोमूत्र, दो के जी गुड़ और दो के जी दाल का आटा और एक के जी सजीव मिट्टी। यह सामग्री एकत्रित कर लगभग 100 किलोग्राम देसी गाय का गोबर लें और उसमें दो के जी गुड़ व दो किलो दाल आटा मिश्रण कर सजीव मिट्टी में मिश्रण बना लें। यह मिश्रण थोड़ा गोमूत्र डालकर अच्छी तरह से मिलाकर गूंथ लें। यदि उसका घन जीवामृत बन जाए तब उसे गीले ढंग से जीवामृत की छाँव में अच्छी तरीके से फैलाकर सुखा दें। उसके बाद लकड़ी से ठोक कर बारीक कर लें। इसके बाद उसे बोरे में भरकर उसे जीवामृत को आप अपने छः महीने तक भंडार में भी रख सकते हैं। यह एक ऐसी विधि है जिससे कि आपकी ज़मीन की जो उर्वरक शक्ति ख़त्म हो गई है, रासायनिक खादों को डालकर उससे आप पुनः पा सकते हैं, क्योंकि इसमें सारा कोई भी ऐसा पेस्टिसाइड डला हुआ नहीं है। सारा अपना गुड़, गोबर, गोमूत्र, ये सारी चीज़ें डली हुई हैं जिससे कि आपके खेत की उर्वरक शक्ति पहले की तरह बन जाए। ये इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि आप अपने घर में आसानी से बना सकते हैं, इसका कोई बाहर से कोई चीज़ आपको लाने की ज़रूरत नहीं, सभी चीज़ किसान भाइयों के पास मौजूद रही हैं। तो एक बार इसको बना के देखें और खेतों में यूज़ करके देखें। धन्यवाद।